नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि आप लोग अपने आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन सुबह सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक करती हैं, तो यहाँ पे icds विभाग ने एक पत्र जारी किया है और आप लोगों के आंगनबाड़ी केंद्रों का जो समय संचालन है उसमें परिवर्तन किया गया है। तो आइए इस पत्र में जानते हैं कि कब से कब तक आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन किया जाएगा और ये जो नियम है वो कब से लागू होने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप लोग बने रहिए और इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये icds विभाग का लेटर है। पच्चीस सात दो हज़ार बाईस को ये लेटर जारी किया गया था, जिसकी संचिका संख्या है छत्तीस सौ तेईस और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सभी जिला पदाधिकारी को ये लेटर जारी किए गए हैं। यानी कि पूरे बिहार में जितने भी आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन सुबह सात बजे से या साढ़े सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक चल रहा था, उन आंगनबाड़ी केंद्रों का समय संचालन यहाँ पे बदलने वाला है। तो जैसा कि यहाँ पे इस लेटर का विषय दिया गया है, आंगनबाड़ी केंद्र संचालन के समय परिवर्तन के संबंध में, नीचे आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी नई आंगनबाड़ी बहनें इस चैनल के साथ जुड़ना चाहती हैं वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि वर्षा ऋतु के आगमन होने के कारण आंगनबाड़ी केंद्र संचालन अवधि पूर्व निर्धारित समय तालिका के अनुसार एक अगस्त 2022 से अगले आदेश तक पूर्वाह्न नौ बजे से अपराह्न एक बजे तक निर्धारित की जाती है। जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, एक अगस्त से ये नियम लागू होने वाले हैं और एक अगस्त से आप लोगों के जो आंगनबाड़ी केंद्रों का समय संचालन है वो नौ बजे से एक बजे तक रहने वाला है। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनें एक अगस्त से इस नियम को अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे लागू करेंगी और नौ बजे से लेकर एक बजे तक जो भी आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन है वो आप लोग करेंगी। अतः अनुरोध है कि परिवर्तित समय एवं अवधि के अनुसार अपने जिला अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन सुनिश्चित कराया जाए। तो यानी कि इस पूरे पत्र में जो निर्देश मिले हैं वो सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पे लागू होंगे। एक अगस्त 2022 से लेके अगले आदेश तक आपको नौ बजे से लेके एक बजे तक आपको आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है। तो उम्मीद है आप लोगों को आज की इस छोटी सी वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।